Hi friends, very happy morning. मैं हो गई रेडी, उसके बाद तैयार होके मैंने की पूजा। फिर ब्रेकफास्ट। मॉम ने कहा कि पराठा बना है तो वो भी साथ में लो, बट मुझे इतनी भूख नहीं थी आज, तो ये मैं लेके बैठ गई अपना बोनवीटा। चलो अब कर लेते हैं बेड को डिक्लटर। एंड आज माइक्रोफाइबर नहीं घुमाया because room एकदम नीट एंड क्लीन ही है। सो आज fast fast room declutter is done. फिर की पढ़ाई लंच के टाइम तक। आज वैसे तो मैंने प्लान किया था थोड़ा सा रिवीजन करने का, बट मैंने सोचा और एक चैप्टर करके फिर ही मैं रिवीजन करूँगी। फिर हो गया लंच का टाइम। तो आज लंच में है mixed vegetable rice, butter milk और आज टोमेटो कुछ इस तरह से कट हुए। Then of course as usual थोड़ा सा वॉक किया। फिर ली मैंने ये डायरी। एक्चुअली ये है मेरी टू do list वाली डायरी। और पिछले लॉन्ग वीडियो में मैंने आपसे पूछा था ना कि आप कौन सी पेन ज़्यादा प्रेफर करते हैं, तो आप लोगों ने कमेंट्स में जो जो पेन के नाम कहे थे वो मैं अभी लिख रही हूँ। And yes, it's almost done. और रेनॉल्ड का स्पेलिंग मुझे लग रहा था शायद बीच में वाई आएगा, इसलिए मैंने डॉट किया। और डोम्स में मुझे लग रहा था कि पेन शायद आती है नहीं आती है, इसलिए मुझे कन्फ्यूजन था तो डॉट कर लिया। वैसे तो ये पारस जो लिखा है ना वो वाली पेन भी मैंने कभी नहीं ली, आ, मतलब कभी नहीं देखी। तो चलिए देखते हैं कौन सी कौन सी पेन्स हमें मिल जाती है। आप लोगों ने सजेस्ट की है तो ट्राई करना तो ऑफकोर्स बनता है ना। तो आ गए हम इन स्टेशनरी शॉप और यहाँ पर जो जो पेन्स मुझे मिल गई थी ना वो मैं आपको दिखा रही हूँ। एक्चुअली मुझे तो ये स्टेशनरीज बहुत पसंद ही है, लेकिन मम्मा को भी मेरे जितनी ही पसंद है, या फिर हम कह सकते हैं मुझसे ज़्यादा पसंद है शायद स्टेशनरीज। तो जो जो पेन हमें मिल रही है वहाँ पे मैं टिक लगा रही हूँ। और एक्चुअली ना एक दो पेन्स के स्पेलिंग्स भी रॉन्ग लिख लिए थे तो वो भी करेक्ट कर लिए। और यहाँ पर इस शॉप में ना कुछ कुछ कंपनी की पेन्स में डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स थे, like two two three different models थे, तो वो मैं ट्राई करके देख रही थी कि कौन सा वाला ले। तो आप लोगों ने जो कही थी वो ऑलमोस्ट सारी मिल गई है, फर्स्ट सेकंड जो मैंने लिखी थी ना वो नहीं मिली। तो ये देखिए हमारे पास इतने में टिक मार्क्स आ गए। और यहाँ पर अंकल जो एक साइड ये सारी पेन्स कर रहे हैं ना वो है सारी टेन रुपीज़ वाली, बाकी सबकी प्राइस है डिफरेंट डिफरेंट। और फिर यहाँ पर मुझे दिख गए कुछ unique unique erasers and sharpeners, तो मैं वो भी देख रही हूँ। चलिए तो अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट डेस्टिनेशन की तरफ। तो आ गए हम पानी पूरी के लिए पूरी लेने। यहाँ पे यहाँ पे एक्चुअली थ्री टाइप्स की अवेलेबल थी, सूजी की, गेहूं की एंड मैदे की। और हमने उसमें से ली सूजी की एंड गेहूं की। फिर मम्मा के लिस्ट में थे कुछ वेजिटेबल्स लेना, तो पहुंच गए हम यहाँ पे। एक्चुअली यहाँ पर ना वेजिटेबल्स तो है ही, बट कुछ कुछ फ्रूट्स भी है। तो जो जो लेने थे उसमें से जो जो फ्रेश लग रहे हैं वो मम्मा लेते जा रहे हैं। अभी विंटर इस तरह से पूरा स्टार्ट नहीं हो गया है ना, तो लीफी वेजिटेबल्स इतने फ्रेश और मस्त नहीं आते हैं। चलिए तो अब चलते हैं आइसक्रीम शॉप पर आइसक्रीम खाने। आज वैसे तो नहीं है संडे, बट मंगवाया है हमने double sundae. So ice cream eating, talking and enjoying. काफ़ी यम्मी आइसक्रीम था। और अब चलते हैं डी मार्ट में। एक्चुअली मम्मा को लेना था एक चार और थोड़ा सा बड़ी साइज़ वाला लेना था। और एक्चुअली क्या हुआ, ये वाला सेक्शन में आते ही मम्मा को पसंद आ गया एक वाइट वाला जार।
ये वाला। बट उसका लिड ना थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का लग रहा है तो वही देख रहे हैं कि एकदम एयर टाइट है या नहीं है। फिर यहाँ पे जो स्टेशनरी वाला सेक्शन होता है ना, वहाँ पर मुझे ये वाला मोबाइल बहुत पसंद आ गया। एक्चुअली ये मैं यूज़ करने वाली हूँ कहीं डेकोरेशन करने के लिए, लेकिन वो जब मैं करूँगी तभी आपसे शेयर करने वाली हूँ। वैसे काफ़ी क्यूट इरेजर्स है ना वो। और यहाँ पर ये सारे फोल्डर्स देखकर मुझे याद आया कि हमें फोल्डर्स लेने हैं, कहाँ पर यूज़ करना है वो मैं आपको घर पे जाके बताऊँगी। फिर एक बीटर लेना था वो ले लिया, देन बिलिंग करवा के पहुँच गए घर। तो मैं आपको अभी दिखाती हूँ कि हमने ये वाले स्टेशनरीज में क्या क्या लिया है। वैसे तो बहुत से लोगों ने बहुत सी पेन्स कही थी, उसमें से ये सारी पेन्स हमें मिली तो हमने ये सारी ली। तो एक्चुअली अभी मैं वही सोच रही थी कि New Stationery Pouch में मैं कौन सी कौन सी पेन्स रखूँगी, तो वही यहाँ पे ट्रायल कर रही थी एग्जैक्टली, क्योंकि ऑफ कोर्स स्टेशनरी शॉप में तो सारी पेन्स ट्रायल नहीं की थी, कुछ कुछ ही ट्राई की थी। एंड इसमें क्या हुआ कि एक दो पेन्स हमें लेनी थी ब्लू, बट वहाँ पर ब्लू अवेलेबल नहीं थी तो हमने ले ली ब्लैक। और कुछ पेन्स थोड़ी ज़्यादा लाइट है, कुछ पेन्स थोड़ी ज़्यादा डार्क या फिर ज़्यादा थिक है। सो लिखते लिखते मैंने डिसाइड कर लिया कि कौन से कौन से पेन्स मैं रखने वाली हूँ New Stationery Pouch में। और हमारे घर में ना पेन्स ज़्यादा यूज़ होती है, सो मुझे जो जो पेन्स रखनी थी स्टेशनरी पाउच में वो सारी पेन्स मैंने अलग इस तरह से कर ली, तो ये सारी मैं रखने वाली हूँ। एंड एक ये वाली भी, और ये बाकी की सारी पेन्स ली मम्मा ने, और ये जाएगी हमारे घर के कॉमन स्टेशनरी होल्डर में। फिर ये इरेजर मैं रखने वाली हूँ न्यू पाउच में, तो वो मैंने अनबॉक्स कर लिया, काफ़ी क्यूट है ना। अब चलिए चलते हैं डीआईवाई रूम में और मैं आपको बताती हूँ फोल्डर्स का कहाँ यूज़ होने वाला है। बट जाके तुरंत पता चला कि ये तो इतना ज़्यादा मैसी है। मैं डिक्लेटर करना एक्चुअली रह गया था, मैंने सोचा बाद में कर लूँगी, उस दिन जब मैंने वाशी टेप्स से डी आई वाइज किए थे तब। तो अभी सबसे पहले करना पड़ेगा declutter. Actually readymade washi tapes organisation के लिए भी मैंने दो डिफरेंट सेक्शंस किए हैं। एक सेक्शन में तो मैं सारी जो ग्लिटर्स वाली होती है वो रखती हूँ, और ये पाउच में मैं सारी ग्लिटर बिना वाली होती है वो रखती हूँ। और ग्लिटर्स वाली का ज़्यादातर यूज़ नहीं होता तो वो मैंने रख दिया यहाँ पे। तो अब फाइनली आता है ये वाले फोल्डर्स। तो इसमें मैं रखने वाली हूँ जो जो मैंने इस टाइप से डी आई वाइज बनाया होता है ना, जैसे कि नेम लेबल्स हो गया, then stickers, D I Y washi tapes, तो वो सब रखने वाली हूँ। सो, मतलब रेडीमेड थिंग्स नहीं, सेल्फ एडेसिव शीट होती है ना, उस पर मैंने जो जो डी आई वाइज बनाया है उस तरह से। और कुछ और डिफरेंट टाइप के स्टिकर्स भी बनाए थे, तो डिफरेंट डिफरेंट फोल्डर्स कर लिए, एक वाशी टेप्स के लिए, एक स्टिकर्स के लिए एंड एक नेम लेबल्स के लिए। और एक फोल्डर कर लिया जो सेल्फ एडेसिव शीट्स होती है वो अभी तक यूज़ नहीं की होती है उसके लिए। अब न्यू कंपास का लेबल कट करके स्टार्ट करते हैं ऑर्गेनाइजेशन। मैं जैसे जैसे पेन्स रखती गई वैसे वैसे मुझे पता चलता गया कि इतनी सारी पेन्स मैंने सोचा था बट आएगी तो नहीं, सो फोर पेन्स अभी रखी एंड ये सारी जाएगी बाद में, मतलब जब एक पेन फिनिश होगी तो उसकी जगह रिप्लेसमेंट के लिए उस तरह से। और बाकी के ऑर्गेनाइजेशन में मैंने रखी एक हाइलाइटर, शार्पनर, जो नया वाला इरेजर लिया था वो, एक पतली वाली sticky note, normal clips and magnet clips. ओ मैं स्केल कैसे भूल सकती हूँ, स्केल भी रख दी। और ये पाउच एकदम स्पेशियस भी है तो लाइक सारी चीज़ें आ गई इजीली। और इससे पहले मैं जो कंपास बॉक्स यूज़ करती थी ना उसमें इतनी सारी थिंग्स नहीं आ सकती है, बट इतनी सारी थिंग्स यूज़फुल रहती है तो काफ़ी कंफर्टेबल है ये पाउच। एक्चुअली ऑर्गेनाइजेशन करते करते काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया और हो गया डिनर का टाइम। तो आज डिनर में है पानी पूरी भी और साथ में थोड़ी सी दही पूरी भी। तो मम्मा दही पूरी की प्रिपरेशंस कर रहे हैं एंड पानी पूरी ऑलरेडी मम्मा ने बना ली। सो बन गई दही पूरी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं डिनर। एंड जैसे कि लंच एंड डिनर के बाद वॉक इज़ गुड, डिनर के बाद भी मैंने थोड़ा सा वॉक कर लिया। और आज जो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स लिए थे उसमें से कुछ मम्मा ने इसमें रखे एंड वॉश कर लिए। और सबसे पहले सारे आंवले भी वॉश कर लिए क्योंकि कुछ उससे बनाना था। और आज जो हमने ये दो कंटेनर्स लिए थे ना, वो भी वॉश कर लिए। तो आंवला के इस तरह से स्लाइस की मम्मा ने एंड एक कंटेनर में रखते गए और ये आंवला बन गए इन हल्दी नमक वाला पानी। चलिए तो अब मैं लिख लेती हूँ डेली डायरी। उसके बाद मैंने और मम्मा ने खेली है कलर ट्रैप गेम। और आपको पता है इसमें कौन विनर हुआ? सोचिए सोचिए, इसमें हो गई मैं winner. And thanks for watching, bye bye.